नमस्कार, वणक्कम, सत श्री अकाल, कसा काय भाऊ। मेरे साथ भाई महाराष्ट्राचा मुलगा, बंगाल का वॉरियर Shrikant Jadhav हैं। और इस इंटरव्यू की शुरुआत मैं हेलो वेलकम करके नहीं करने वाला हूं। सीज़न नौ जो पिछला सीज़न था उसका दूसरा या तीसरा मैच था। बंगाल वॉरियर्स स्टार स्टडेड टीम है, मनिंदर सिंह, Shrikant Jadhav, दीपक हुड्डा, दो तीन और बड़े अच्छे प्लेयर। तो मैंने ये कहा था, मुझे कमेंट्री में आ, मुझे अभी याद दिलवाया गया कि Shrikant Jadhav के लिए ये सीज़न बड़ा अहम है, क्योंकि इस बार अगर परफॉर्म नहीं किया प्रभु तो अगली बार हो सकता है कि कोई टीम आपको ना ले। तो श्रीकांत को वो कमेंट्री के क्लिप किसी ने काट काट के भेजे, इन्होंने कहा कि मैं करके दिखाता हूँ, प्रूव करके दिखाऊंगा, सुनील भाई को गलत साबित करके दिखाऊंगा। और Shrikant Jadhav बंगाल की जर्सी में वापस खड़े हैं। बंगाल ने इनको वापस टीम में ले लिया है। श्रीकांत, बहुत बहुत स्वागत मेरे भाई।
Thank you sir, thank you.
तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि जो मैंने चैलेंज आपको दिया था, आपने उस चैलेंज को एक्सेप्ट नहीं किया, आपने उसको तोड़ दिया। <laughs> लेकिन तब आपको अजीब लगा सुनने में कि यार ये क्या बोल दिया इसने।
हाँ, बहुत अच्छा अजीब लगा था। मैं बोला इतना बड़ा स्टार है, अब तक भाई साहब आप प्रभु जी है, प्रभु जी इतना आप तक कभी बोले नहीं मेरे बारे में इतना गलत, बट इस बार मैं इस बार सर ने ऐसा कैसा बोल दिया। मैं बोला रुको अभी सीजन तो चालू होने हो गया है, पहला दो ही दूसरा या तीसरा ही मैच है, आने वाले मैच में दिखाएंगे। फिर जैसा आने वाले मैच में अच्छा खेल लिया, फिर इनका वर्ड चेंज होगा, अरे Shrikant Jadhav टीम के बड़े प्लेयर बन गए, ये बन गए, मनिंदर के सपोर्टर बन गए।
हाँ।
बहुत सारा अच्छा मतलब तारीफ करने में बहुत अच्छा लगा। फिर मैंने कमेंट्री भी देखना चालू किया, नहीं तो कमेंट्री मैं कभी देखता नहीं था।
चलो इसी बहाने भाई ने हमारी कमेंट्री सुननी शुरू कर दी है। <laughs> और मेरा पर्पस तो आपको पता ही है कि जो प्लेयर अच्छा नहीं कर रहा तो उसको उठा, उसको उठाना है। उठाना किस तरह से है, या तो चाबी दे के उठाना है या तारीफ करके उठाना है। तो मैंने शायद श्रीकांत को चाबी दे के, जो मेरी इंटेंशन थी, और खैर चाहे श्रीकांत जैसा सुपरस्टार प्लेयर हो, चाहे अहमद इनामदार जैसा यंगस्टर हो, हम सबकी हमेशा ये इच्छा रहती है कि kabaddi ने जिस जिस को Pro Kabaddi में आने का मौका दिया है वो खिलाड़ी बड़ा बने, अपने घर का, गांव का, परिवार का नाम रोशन करे, बहुत सारे पैसे कमाए। और Shrikant Jadhav उन चुनिंदा खिलाड़ियों में से एक हैं जो लगातार दसवां सीजन खेल रहे हैं भाई।
यस सर, हाँ।
आई थिंक एक गिरीश नायक और है, आ, मन्नी पाजी बीच में दो बीच में दो तीन नहीं खेले थे, दीपक हुड्डा नौ सीजन खेल गए, तो गिन गिन के तीन चार प्लेयर हैं।
और गिरीश और है, और मनी पाजी भी, बट दो दो सीजन नहीं थे। हाँ हाँ।
तो भाई फिटनेस का राज क्या है, <laughs> दस सीजन लगातार खेल गए।
हम लोग सर जैसा ऑफ सीजन होता है ना तो खुद के ऊपर ज़्यादा ये करते हैं कि ऐसा देखो लीग बहुत बड़ा है, लीग में जो इंजरी होती है, क्योंकि इंजरी होना ही है, क्योंकि मैच के हम लोग प्रैक्टिस करें, प्रैक्टिस को और मैच में मतलब जमीन आसमान फर्क है, क्योंकि मैच में बहुत पसीना निकलना पड़ता है, बहुत टक्कर मारनी पड़ती है।
हाँ, हाँ,
जैसे इंजरी होती है ना, इंजरी ऊपर फिर काम करते हैं, और जो फालतू चीज़ें हैं जैसे बाहर का खाना होगा ये अवॉइड करते हैं कि जो बॉडी के लिए क्या चाहिए, मल्टीविटामिन, विटामिन और जो नेचुरल चीज़ है उसमें ज़्यादा फोकस करके, क्योंकि नेचुरल चीज़ लंबा चलता है, तो यही खाते हैं हम लोग।
हाँ, हाँ,
और फिटनेस के ऊपर काफ़ी ध्यान देते हैं, जैसा इंजरी।
हम्म,
और पहली बात क्या होता है, जो छोटा छोटा मसल है जैसा वीक है उसके ऊपर ज़्यादा काम करते हैं, और हर साल नया कुछ सीखने के लिए मिलता है, क्योंकि कोई ना कोई ट्रेनर नया मिलता है, तो कंपटीशन नहीं आता है, क्योंकि यंग लड़के आ रहे हैं, यंग लड़के आ रहे हैं, उनमें स्पीड ज़्यादा है, उनके साथ कैसा खेलना है।
हम्म, हम्म, हम्म।
और फिर जो नया ट्रेनर वो कुछ ना कुछ सिखा के जाता है कि तेरे में ये एक चीज़ कमी है, तो उसके ऊपर फोकस करते फिर वैसे लगातार खेलते रहते हैं।
हम्म। क्या बात है। अच्छा, एक इनकी टीम के स्टार मनिंदर सिंह है, दूसरे स्टार Shrikant Jadhav हैं, वो पंजाब से आते हैं, उनके खाने में घी दूध मक्खन के अलावा कुछ होता ही नहीं है।
हाँ, हाँ, हाँ।
लेकिन जो आपका महाराष्ट्र में आप जो प्रैक्टिस करते हो, जो खाना होता है वो उससे बिल्कुल अलग है घी दूध मक्खन से।
हम्म। ये बहुत अलग है, बहुत अलग है, क्योंकि इधर का नेचुरल बहुत अलग है उधर का, क्योंकि उधर घी दूध खाते हैं, बट उधर क्या होता है वो ठंड का मौसम रहता है, इसके लिए वो जो खाते हैं वो बॉडी पूरा आ, मतलब अच्छे डाइजेस्ट करती है और उसमें वेट नहीं बढ़ता है उनका।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
सी और प्रो इसका दूध में और घी में ना बहुत पावर रहता है सर, क्योंकि ऑयली प्रोटीन वगैरह सब चीज़ मिलता है, कैल्शियम मिनरल सब चीज़ मिलता है।
हाँ। करेक्ट।
बट महाराष्ट्र में क्या है, थोड़ा तीखा चटपटा खाना मिलेगा ज़्यादा, पूना में अलग मिलेगा और कोल्हापुर में मेरे इधर अलग मिलेगा, बहुत अलग अलग मिलेगा।
बहुत बहुत तीखा, कानों से धुएं निकलते हैं।
और एक एक बार आप खाएंगे ना, मतलब कान से भी धुआं निकलेगा। <laughs> तीखा बहुत खाएंगे हम लोग।
हाँ।
बट ये चीज़ हम मैं नहीं मानता, मैं तीखा खाता नहीं क्योंकि मेरे को मीठा पसंद है ज़्यादा, और खाने में मैं तीखा बिल्कुल नहीं खाता, इसलिए स्वीट।
अच्छा, तभी आप इतने स्वीट हो। <laughs> तो अब बंगाल वॉरियर्स के साथ आप खेल रहे हो, यूपी में आप लगातार खेल के आए, बंगाल वॉरियर्स में पहले भी आप खेले, जयपुर में खेले, अलग अलग टीमों के साथ श्रीकांत खेलने का अलग अलग एक्सपीरियंस होता है, उसमें मज़ा ज़्यादा है या उसमें चैलेंज ज़्यादा है?
देखो अलग अलग टीम में मज़ा भी यही हो, मज़ा तो बहुत आता है और चैलेंज भी बहुत रहता है, क्योंकि अभी लास्ट सीजन यूपी में जब था मैं, एक दो तीन साल बीच में रिशांग और मोनू इंजर्ड हो गए थे, तो मेरे ऊपर जिम्मेदारी आई थी।
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ।
तो एक पूना के साथ मैच था सर, एक ये बता था, पूना के साथ मैच था, तो मेरे को जयसूर साहब ने बोला श्रीकांत अभी तेरे ऊपर है सब कुछ, देख ले तू।
हाँ। हाँ। हाँ।
बोलो कोच साहब कोई टेंशन नहीं, मैं मैच मार दूंगा।
हाँ।
और जैसा पूना के साथ मैच मारा, हम लोग जीत गए, दिल्ली में मैच चल रहा था, मैं मैच जीते, फिर कोच साहब बोले फिर तूने चैलेंज किया था, चैलेंज ऐसे।
हाँ। हाँ।
और मेरे को एक पसंद है, जब आदमी चैलेंज करेगा उसको मैं तोड़ने वाला है, <laughs> चाहे कोई भी हो, कोई भी हो।
वो चाहे कोच हो, वो चाहे कमेंटेटर हो। <laughs> तो अब हमें पता चल गया कि अगर श्रीकांत से बेस्ट परफॉर्मेंस निकलवानी है तो क्या करना है, थोड़ी सी चाबी करके चैलेंज करना है।
<laughs> इसलिए तो मैं आपका अभी कमेंट्री हर बार देखूंगा, क्योंकि कमेंट्री से तो पता चलता है मेरे को।
यस। अभी भाई ने मेरा नंबर भी ले लिया है, कुछ पसंद नहीं आएगा तुरंत फोन करके बोलेगा अरे प्रभु ये क्या बोल दिया। <laughs> तो आप जसवीर सिंह साहब के साथ खेले, उनसे मैं अभी कुछ दिन पहले मिल के आया हूँ, भास्करन साहब से अभी मिल रहा हूँ। तो हर कोच का तरीका भी अलग अलग होता है श्रीकांत?
हाँ सर, सीखने का देखो हर तरह अपने लेवल पे खेल के आया है, और तरीका सिखाने का तरीका, मोटिवेशन करने का तरीका ये बहुत अलग अलग होता है।
जी। हम्म।
अब जैसे भास्करन सर ये इंटरनेशनल खिलाड़ी है, तो इनका तरीका सीखने का, मोटिवेट करने का टेक्निक ये सब अच्छे अलग है।
हम्म। हम्म।
जैसे जसवीर सर बोले, इनका भी तरीका मोटिवेट करने का ये तरीका भी बहुत अलग है, क्योंकि जैसे अभी यूपी उधर यूपी उधर एक दो छठवां या सातवां मैच सीजन था, उसमें लगातार तीन चार मैच हारे।
हम्म। हम्म। यस।
पर आज तक जयश्री सर ने ये नहीं बोला कि श्रीकांत मैच क्यों हारे, भाई तुम करो और करो, कभी भी नहीं।
हाँ।
आज तक कभी गाली नहीं दी वो पूरा लीग में गाली नहीं देते, क्योंकि ये वो यही चाहते कि मेरे को प्लेयर से काम कैसे निकालना है।
नहीं देते। हाँ। करेक्ट।
तो ये नहीं कभी कहते रहे उसको, ये नहीं कहते अरे तू बुद्धू करता है, ये करता है, कभी गाली नहीं। उनको यही चाहिए कि मेरे को मैच निकालना है, वो कौन से भी, चाहे मैं हूँ, चाहे प्रदीप नारवाल हो, मोनू गोयत हो, कोई भी हो, उनको इनको इनमें वो टैलेंट है कि मेन इसमें पॉइंट कौन सा निकालना है।
हाँ। हाँ।
अभी लास्ट टाइम लास्ट टाइम क्या हुआ था, प्रदीप और साथ में खेल रहे थे और राइट गिल भी अच्छा खेल रहा था और नितिन तो नितिन भी था, रोहित था, रोहित भी अच्छा खेल रहा था और मैं भी, मतलब हम चार रेडर बहुत अच्छे थे, खेल रहे थे।
हाँ। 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 हाँ।
तो सिचुएशन आई थी, युम्बा के साथ मैच था, युम्बा तो ऑलरेडी बाहर चुक गई चुकी थी, तो हमारे को वो मैच जीतना बहुत जरूरी थी।
हम्म। करेक्ट।
तो मैच फंस गया क्योंकि मैच चा, उनका चार का डिफेंस था, फैजल अतरा भी उनको में था, तो मैच बहुत बुरा फंस गया।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो क्योंकि प्रदीप को स्कोर नहीं, उसको गिल को भी स्कोर नहीं, तो वो एक सिचुएशन ऐसा है, बोलो श्रीकांत तू अभी उठना है तेरे को, बोलो कोच साहब मैं मारता रुको, मैं कोच साहब खुल बोल।
हाँ। हाँ।
फिर मैंने उसमें जाया एक ट्राई किया, उसमें मेरे को दो पॉइंट लिए, फिर वो लोना हमने उनको दे दिया, तो भी हम दो पॉइंट से जीत गए।
हाँ। ओ। ओ।
अगर वो मैच हार जाते तो यूपी क्वालिफाई ना हो जाती।
ओ।
मतलब ऐसे में उनको पता है कि कौन से वक्त में कौन पॉइंट मारेगा। और एक चीज़ उनमें वो प्लेयर में यही चीज़ ढूंढते हैं, जीदारी किसमें है, क्योंकि मैं ये तीन साल उनसे काम किया ना, तो उनमें यही टैलेंट मेरे को यही जीदारी वाला प्लेयर चाहिए, चाहे उसको खेलना खेलना है बट उसको वो खिलाना भी सिखाएंगे, उसको इम्प्रूवमेंट भी दे देंगे, बट मारने वाला जीदारी वाला प्लेयर चाहिए।
यस। हाँ। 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 हम्म। देखो श्रीकांत ने कितनी लंबी एक दिल से बात बताई जसवीर सिंह साहब के लिए, तो ये ये kabaddi की विरासत है। आप एक टीम छोड़ जाएं, दूसरी टीम छोड़ जाएं, मनिंदर जैसे रण सिंह रणिया के गुण गाते हैं, दोस्ती इतनी अच्छी है। श्रीकांत ने जसवीर सिंह साहब के बारे में इतनी अच्छी बात की क्योंकि इज्जत बहुत है, तो ये इज्जत कमाई जाती है जो कई कोचेज़ ने, कई प्लेयर्स ने कमाई है। और अब भास्करन साहब के साथ आप लगातार खेल रहे हैं, तो भास्करन साहब का क्या तरीका है काम करवाने का?
भास्करन साहब का मतलब पहला आते पहला बहुत स्पेसिफिक काम करते हैं खिलाड़ी के ऊपर, कैसा क्या करना है, उसका मोमेंट क्या रॉन्ग आ रहा है क्या नहीं, ताकि इंजरी ना हो जाए।
ओके। ओके। हाँ।
और दूसरी बात ये लोग सिखाते हैं ऐसा कि अटैक कब करना है, क्या करना है, उसका मोमेंट क्या है, बाहर निकल तरीका क्या है।
हम्म।
ये लोग थोड़ा छोटा देखो, भला कितना भी बड़ा खिलाड़ी हो उसमें कोई ना कोई कम रहती है, क्योंकि वही कमी भास्कर साहब भी बताते हैं हम लोगों के।
हम्म। करेक्ट। हम्म।
क्यों मैंने देखो कोई भी मतलब हमारा kabaddi जैसा ना अदर गेम भी ऐसा रहता है कि बड़ा बड़ा जो खिलाड़ी रहता है उसमें अलग अलग तरीके के कोच मिल जाते हैं, और लास्ट में जो कोच मिलता है वो हाई लेवल का मिल जाता है।
हम्म। करेक्ट।
अभी ये इंटरनेशनल खिलाड़ी खिलाड़ी को साहब, तो ये थोड़ा थोड़ा हम लोग को बताते कि इसमें क्या करना है।
बहुत बड़े खिलाड़ी रहे। हाँ। हाँ।
नए लोग, नए जो लड़के इस बार यंग लड़के उनको बहुत ज़्यादा सिखाते, पर हम लोगों को थोड़ा उन्नीस भी सिखाते, क्योंकि उसमें क्या चेंज करना है, उसमें ज़्यादा पॉइंट आपको मिलेंगे बहुत सारा।
हाँ। हाँ। हाँ।
और मोटिवेट तो बोलिए मत, मोटिवेट बहुत करते मारो खेल को खेलो बस।
और स्वीट बड़े हैं भास्करन साहब, बहुत स्वीट इंसान है।
स्वीट बहुत बड़े हाँ और हँसते बहुत है कॉमेडी बहुत ज़्यादा करते हैं।
<laughs> अच्छा कॉमेडी करते हैं। मैं इस श्रीकांत के बाद भास्करन साहब साहब का इंटरव्यू करने वाला हूँ तो देखते हैं कि वो कितना <laughs> कितना को जोवियल नेचर है।
हाँ।
तो इस बार श्री रेडिंग में आप और मनिंदर दो पावर हाउस हो सुपर।
हाँ।
अच्छा मैं जब श्रीकांत और मनिंदर को देखता ना, एक राइट का रेडर एक लेफ्ट का रेडर, अगर चेहरा छुपा दो तो लगता है दोनों एक दूसरे का क्लोन है, same height same body same power, और सामने आगे नए नए यंग यंग लड़के।
हाँ। हम्म।
तो यंग लड़के आने से आपको भी थोड़ा मोटिवेशन मिलता है कि भाई इसका स्पीड मेरे से ज़्यादा है, मैं बराबर करूंगा।
हाँ सर यंग लड़के क्योंकि देखो जैसा यंग लड़का उसमें स्पीड ज़्यादा रहता है क्योंकि उम्र कम हो उम्र के हिसाब से उसको बहुत सारा ये रहता है उसमें स्पीड रहता है।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ।
क्योंकि ऑलरेडी उसमें एनर्जी इतनी रहती है कि ज़्यादा वो जोश में खेलता है सारा चीज़।
ओके ओके।
तो अलग हम लोग क्या सोचते हैं कि उसके ऊपर काम कैसा करना है वो देखते हैं पहला उसका प्लस पॉइंट क्या है निगेटिव पॉइंट क्या है ये सारा देखते हैं और उसके ऊपर हम लोग फिर उनके उनके तरफ़ से खेलने लगते हैं फिर हम लोग।
अच्छा। ओके।
हम्म।
उधर यंग लड़के आते हैं, इधर ट्रक आ रहे हैं, तो हमें भी थोड़ी अपनी जगह चेंज करनी पड़ रही है। श्रीकांत कह रहे हैं कि मेरे अंदर ट्रक वाले ने अगर टक्कर मार दी तो ट्रक टूट जाएगा क्योंकि पावर इतनी ज़्यादा है। <laughs> अच्छा श्रीकांत, आप पावर वाले रेडर हो, मनिंदर भी पावर वाले रेडर हैं, बहुत गिने चुने पाँच छः रेडर हैं आप, मनिंदर, सिद्धार्थ देसाई, एक महेंद्र राजपूत है।
हम्म। और महेंद्र हाँ।
तो पावर वाले रेडर जो होते हैं उनके लिए चैलेंज अलग से होता है स्पीड वाले रेडर से, आपको थोड़ा ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है अपनी फिटनेस का क्या?
हाँ सर बहुत सारा ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि पावर हम लोग यही सोचते हैं कि हमको डिफेंडर मारे फिर हम लोग पावर पावर मार के टक्कर मार के निकल जाए।
हम्म। हाँ।
स्पीड वाले में क्या होता है कि वो थोड़ा चकवा देना ये करता है क्योंकि कभी किधर घूमेगा कभी किधर ये ये इसमें थोड़ा पकड़ने के लिए मुश्किल होता है। हम लोग खुद बोलते हैं कि हम मारो उसमें क्या है, वो स्पीड वाले जो रेडर होते हैं उनको लगा कि वो किधर से जाएगा ये पता नहीं चलता है।
अच्छा।
तो यही फर्क होता है क्योंकि उसका नीचे वाला जितना फुटवर्क चलेगा उतना मैट पे वो सक्सेस रहेगा ये।
हम्म। हाँ। करेक्ट। ये डिफेंडर को कहते हैं आजा बेटा आजा बेटा, और फिर कहते हैं आजा बेटा <laughs> मेरी साइड में आजा।
आजा आजा हाँ।
तो आप हो लेफ्ट रेडर।
हम्म।
एक मतलब बुनियादी चीज़ है, हम सीजन वन से देख रहे हैं। मुझे एक बार इनफैक्ट अनूप भाई ने बताया था, अनूप भाई राइट से रेड करते थे, कहते मुझे एक बार बहुत साल पहले उनके कोच ने कहा, यादव साहब ने, कि अनूप लेफ्ट से रेड करो।
हम्म। हम्म।
वो लेफ्ट से करने गए, डिफेंडर ने उठा उठा के बाहर मारा।
हाँ।
तो जब आप kabaddi खेलना शुरू करते हो तो लेफ्ट से रेड करनी है कि राइट से रेड करनी है, ये कहाँ से कब डिसाइड होता है? या कोच बताते हैं कि आपका लेफ्ट मूवमेंट अच्छा है कि राइट मूवमेंट अच्छा है?
देखो वैसे बचपन में खेलते हैं ना अपने बॉडी लैंग्वेज जो है वो एक पैर में पावर कम ज़्यादा रहती है रेडर के तौर पे तो उसी हिसाब से रेडर तैयार होता है।
हाँ। हाँ। अच्छा। ओके। ओके।
अभी मेरे राइट मतलब कोई रेडर हो लेफ्ट का रेडर हो जैसा मनी पाज है उनके लेफ्ट रेडर लेफ्ट मतलब राइट का रेडर है बट उसके लेफ्ट पैर में पावर ज़्यादा रहेगी क्योंकि निकलने का स्पीड वो मिलता है।
हाँ। राइट। करेक्ट।
और दूसरा राइट का लेफ्ट का होगा तो उसके राइट पैर में ज़्यादा रहती है क्योंकि फुटवर्क ज़्यादा चलता है।
हाँ। राइट।
तो इसलिए वो रेडर इस तरह से बन जाते हैं क्योंकि इसमें जो अभी कभी भी देखो मतलब अपना चप्पल भी हो कुछ भी चीज़ हो तो एक पैर ऊपर नीचे रहेगा।
हम्म। रहेगा। हाँ।
हाँ तो जो जो पैर ऊपर है उसमें जब पावर ज़्यादा तो इसी तरह से रेडर बन जाता है, लेफ़्ट या राइट के वो तभी चुन जाता है वो।
हाँ। साइंस ब्रो, साइंस kabaddi में बहुत गहरी साइंस है जितने। तो सिद्धार्थ देसाई तो मतलब ऐसे ही चलता होगा बराबर, क्योंकि वो राइट से भी रेड करता है, लेफ्ट से भी रेड करता है, है?
राइट से हाँ हाँ उसको दोनों हाँ।
अच्छा, आप हो श्रीकांत अहमदनगर से, तो अहमदनगर तो अब एक गढ़ बनता जा रहा है। जैसे नॉर्थ में हम कहते हैं कि सोनीपत है या रोहतक है, बहुत। अहमदनगर से कितने प्लेयर आप सबसे बड़े सुपरस्टार हैं, असलम वहाँ से आ गए, अहमद वहाँ से आ गए, और भी चार पांच प्लेयर हैं। तो अहमदनगर की kabaddi में वहाँ के पानी में क्या खास बात है?
सर इससे पहले क्या होता जैसे अहमदनगर में बहुत सारे बड़े बड़े प्लेयर है, जैसे हमारे ये अर्जुन अवार्डी, पंकज सिरसाट, ये भी अहमदनगर में, में के हैं।
अरे यस, यस,
ऐसे बहुत सारे प्लेयर थे, बट क्या था उन बीच में क्या होता थोड़ा अहमदनगर kabaddi थोड़ा स्लो हो गया था।
हाँ, अच्छा।
तो बड़े बड़े गिने चुने प्लेयर थे, जैसे मैं मुंबई में आ गया, मैंने सूरत पर मुंबई में आया तो मेरे पीछे असलम आ गया।
अच्छा,
असलम आने के बाद उसको पता चला अरे यार गांव में खेलने कोई फायदा नहीं है, मुंबई में खेलो।
हाँ, हाँ,
जैसे बड़े बड़े प्लेयर है, जैसे अनूप कुमार है, राकेश कुमार है, मंजीत चिल्लर, ये मुंबई में आए। जैसे हरियाणा में kabaddi पहले इतनी नहीं थी, बट जो kabaddi का जो माहौल है ये मुंबई का है।
ओ राइट, हाँ,
क्योंकि आज भी देखा जाए Pro Kabaddi में सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स मुंबई के हैं।
मुंबई के हैं,
मुंबई की kabaddi मतलब है ना, दिल लोग पागल है मुंबई kabaddi के लिए।
मैंने देखा है वो 400-500 क्लब है यहाँ पे।
हाँ 500 क्लब।
<laughs>
तो क्या होता था कि इधर जैसे मुंबई में ज़्यादा कंपनी में है, कंपनी से खेलेंगे तो दिखेंगे भी, डिपार्टमेंट नेशनल होता है उसमें ही कंपनी जाती है।
हाँ, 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 हाँ,
तो मैं क्या सोचा, मैं मेरे पहले भी एक मुंबई में साई में, मैं साई में था, साई में मेरे गांव का एक लड़का था, तो वो आया, फिर मैं मुंबई में आया तो मेरे को दिखा कि अरे अनूप कुमार ये बड़े बड़े स्टार है।
अच्छा, हाँ, हाँ।
तो उस टाइम Pro Kabaddi का माहौल नहीं था, एयर India थी अरे हाँ।
तो एयर India थी, बीपीसीएल थी, ओएनजीसी थी।
फिर मैं भी सोचा अरे मैं कब पहना गया महिंद्रा एंड महिंद्रा बीपीसीएल ये कंपनी में मैं कब खेलूँगा।
हाँ, हाँ,
तो मैं फिर मुंबई में आया, मुंबई में खेला। फिर मैं सोचा मैं मेरे गाँव में नहीं खेलना, इधर ही खेलना है, क्योंकि मुंबई में दो टूर्नामेंट खेला तो गाँव में दस टूर्नामेंट खेलने लायक है।
हाँ, हम्म, ओ,
तो ये सोच के मैं मुंबई में खेला। मुंबई में बहुत मेरे को प्रॉपर्टी बहुत मिली, क्योंकि सबको पता चला मुंबई shrikant Jadhav को है।
अच्छा, हाँ, हाँ,
फिर मेरे पीछे असलम आया, तो ऐसे एक ना एक एक प्लेयर आते गए। फिर उन लोगों को मैं भी बोलता था कि मुंबई में चलो, मुंबई में चलो, क्योंकि इधर मार्केट है, तुम मार्केट में नहीं नहीं खेलेंगे तो कुछ फायदा नहीं।
हाँ,
इधर तुम दस रुपये कमाओगे बट उधर तुमको दो रुपये मिल, पाँच सौ रुपये मिलेंगे, पर ये मार्केट बहुत बड़ा ये करेंगे।
हम्म, हाँ, हाँ,
आज मेरे को मुंबई में पाँच सौ रुपये मिलते थे, आज मेरे को पैंतीस लाख सत्तर लाख ऐसे मिलते।
करेक्ट,
तो यही मुंबई का राज है कि मुंबई में इतना ही है। तो इसलिए अभी जो नए प्लेयर आ रहे हैं महाराष्ट्र मतलब मेरे डिस्ट्रिक्ट से, तो यही आ रहे हैं कि ये लोग मुंबई में आके खेल रहे।
हाँ, हाँ, हाँ,
मैं इनको बहुत सारे प्लेयर लाया है, बट वो कभी देखो नसीब का भी भाग है कि कोई चमक जाएगा कोई नहीं चमक।
हाँ, करेक्ट, करेक्ट,
बट ये लोग आए, असलम भी मुंबई में आया, पहले एयर India में खेला, अदर क्लब से खेला, उसको पॉपुलैरिटी मिली, फिर वो प्रो में आया, प्रो में और भी अच्छा हो गया उसका।
हाँ, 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 हाँ,
बाकी जो प्लेयर शंकर गदाई है, जैसे बहुत सारे प्लेयर अभी प्रो में भी हैं, आरकम से, आरकम से तो मुंबई का ही है, ये अभी पुणे इसमें तेलुगु टाइटन ने प्रफुल्ल करके आया है, अजित पवार है, और पुणे पलटन में सारे ये अभी अच्छा किया था, अभी युवा पलटन ने टीम बना दी।
हाँ, अरकम शेख आया, हाँ, हाँ, ओके, अच्छा। अच्छा। करेक्ट।
मतलब जो ग्रा, ग्राम बाहर सब महाराष्ट्र में बहुत सारे प्लेयर है, ग्रामीण लेवल में बहुत सारे प्लेयर है, पर युवा पुणे पलटन ये अच्छा किया कि ग्रामीण लेवल को फ्लोर के ऊपर दी।
हम्म। हम्म। यस यस।
अभी प्रो प्रो में युवा पलटन जो कहती है कि इधर से प्लेयर इधर ले रही, बस सारे सारे महाराष्ट्र के प्लेयर हैं।
सारे के सारे वही प्लेयर हैं। हाँ।
तो ये एक अच्छी बात है, महाराष्ट्र में बहुत प्लेयर है और अहमदनगर में भी बहुत सारे प्लेयर है।
हाँ।
इसके पीछे भी आने वाले प्लेयर भी बहुत है, आने वाले सीजन में चाहे महाराष्ट्र में बहुत दिखने लायक मिलेगा।
फिर भी होता है।
और
तो मतलब आप चाहे फ़िल्म स्टार बनना चाहते हैं, आप चाहे इंडस्ट्रियलिस्ट बनना चाहते हैं, आप चाहे kabaddi प्लेयर बनना चाहते हैं, सपनों की नगरी क्या है? वो मुंबई है।
मुंबई है।
मुंबई आओ, आपके सपने पूरे होते हैं।
जैस, जैसा
मेहनत मेहनत करो, फिर मुंबई भी साथ देती है, फिर नसीब भी आपका साथ देता है।
नसीब सब दे।
तो श्रीकांत भाई, जब चलो Pro Kabaddi में तो सीज़न दो तीन में ही आप स्टार बन गए थे, उससे भी अगर पाँच साल पहले की अगर ज़िंदगी याद करो, जब Pro Kabaddi नहीं थी, किसी ने नाम भी नहीं सुना था, वहाँ के Shrikant Jadhav में और यहाँ के Shrikant Jadhav में क्या फ़र्क आ गया?
हम्म, हाँ।
लगता है कि यार ये तो सपना है दस साल जो हमने देख लिया।
सर बहुत सारा देखो बॉडी पे एक या चुभ रहे कि बहुत अलग अलग
गूज बम्स गूज बम्स
बहुत सारा अलग बहुत बहुत चेंज हुआ। मैंने हमने लाइफ में कभी ऐसा सोचा नहीं किया, क्योंकि घर वाले भी नहीं सोचा था कितना बड़े हम लोग सेलिब्रिटी बन जाएंगे।
हाँ।
2014 से पहली बात थी हम लोग पाँच सौ रुपये में खेलते थे, और जैसे गांव में गए कच्चे भी ये टी शर्ट वगैरह कुछ नहीं पता था, ब्रांड भी कुछ नहीं पता था।
अच्छा। हाँ।
दस रुपये का पट्टी ले लिया, बस उसमें खेलो, कपड़ा भी ऐसा था बनेल पे खेलो, किधर भी खेलो ऐसा, और दस रुपये की चड्डी ले लो उस पर खेल लो।
अच्छा। हाँ।
तो यही था कि उस टाइम ये सोच था कि भाई kabaddi में कुछ होने वाला नहीं, स्टेट में या नेशनल में मेडल मिलो, और चाहे उधर भी नौकरी चाहिए नौकरी ले लो, और घर वालों को समाधान कर लो।
हम्म। हम्म। ठीक है।
और नौकरी में क्या, नौकरी बाद दो दो रूम का मकान बनाओ और अपनी ज़िंदगी बिताओ, यही था।
हाँ। हाँ।
बट Pro Kabaddi 2014 के बाद आने के बाद ये किसी को भी पता नहीं था कि kabaddi पॉपुलर इतनी हो जाएगी, और ज़्यादा पॉपुलर kabaddi इतनी, ये मुंबई का राज है, तो मुंबई में देखो फिल्म सिटी, सारे एक्टर्स लोग कहाँ रहते, मुंबई में रहते, तो इसलिए मुंबई में इतना बड़ा पॉपुलरिटी मिल गया इसको कि आउटस्टैंडिंग।
हम्म। करेक्ट। हाँ। हाँ।
तो अभी हमारी लाइफ जो इतना है ना, मतलब सेलिब्रिटी लेवल में हो जाएगी। हम परसों ही, हाँ तो हम परसों ही देखो, हमने कभी सोचा नहीं था मन में कि हम लोग अक्षय कुमार, अभिषेक बच्चन, ऐश्वर्या हमको मिलेंगी, सामने देखने के लिए मिलेंगी, और ये लोग हमको मिल मिलने के लिए हम लोग उनको जा रहे हैं, हम बहुत नसीब वाले हैं।
बिल्कुल आप सेलिब्रिटी हो। हाँ। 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 मिलेंगे। करेक्ट। Right. करेक्ट।
और हमारे पीछे जो हम लोग देखो प्रो में भी आना ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि नसीब और परिवार का जो आशीर्वाद रहता है माँ बाप का, तभी आ जाते हैं, नहीं तो प्लेयर तो लाखों में करोड़ों में प्लेयर है आज भी, पर नसीब वाले इधर आते हैं जिसने कुछ अच्छा किया है।
Yes.
और दूसरा बात, उधर अभी प्रो के बाद हमको हमारी लाइफ जो सेलिब्रिटी बन गई ना, किधर भी आए हमारे साथ फोटो।
फ़ोटो हाँ।
मैं एक कहावत सुनी थी जो विवेक स्वामी विवेकानंद है ना, उन्होंने बोला था, और उनके उन्होंने एक, एक वर्ड लिखा था कि जब तुम जिस टाइम तुम्हारा सिग्नेचर पब्लिक ले देगी ले लेगी तो तभी तुम सक्सेसफुल मान जाएँगे।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ। यस यस जब आपके हस्ताक्षर ऑटोग्राफ बन जाएँ तो फिर समझ लो कि आप कुछ बन गए हो।
तब तक तुम कोई सक्सेसफुल नहीं। ऑटोग्राफ बन जाएँगे। बन गए।
मैं दो तीन बातें बड़ी ईमानदारी से कहना चाहता हूँ। पहली ये कि Shrikant Jadhav से इतनी लंबी बात मेरी पहली बार हुई है। पहले सिर्फ हेलो हाय मैदान में होती थी, ऑल द बेस्ट, इससे ज़्यादा बात नहीं हुई। पहली बार इतनी लंबी बात हुई है और Shrikant Jadhav जितने अच्छे प्लेयर हैं उससे ज़्यादा अच्छे बोलते हैं ये, तो भाई कमेंट्री ज़रूर करना कभी ना कभी।
अच्छा पक्का।
<laughs> दूसरी बात ये कि इतने बड़े प्लेयर बन के, इतने कामयाब प्लेयर बन के भी ये अपने रूट्स, अपनी जड़ों से उखड़े नहीं है। अभी भी मन में वो विनम्रता है, ईश्वर को, परिवार को धन्यवाद करते हैं। और तीसरी बात, सबसे बड़ी बात यह है कि मैं फिर से श्रीकांत को चैलेंज देके जा रहा हूँ <laughs> कि देखो इनका करियर तो बहुत लंबा है, ये तो ये फिट हैं, सब कुछ हिट हैं, तो इस बार चैलेंज है भाई ढाई सौ पॉइंट लेके आने का है।
अपना चैलेंज सर पक्का सर पक्का। आपका चैलेंज तोड़ेंगे हम लोग।
<laughs> यस, जब कोई हमारे कहे चैलेंज तोड़ता है ना तो ख्याति भी इनको मिलेगी, पॉइंट भी इनको मिलेंगे, पैसे भी इनको मिलेंगे, खुशी मुझे मिलती है कि हमारे kabaddi के प्लेयर सुपरस्टार, सुपरस्टार से मेगा स्टार और सब कुछ बनते जा रहे हैं। और खैर Pro Kabaddi ने और kabaddi ने जो ज़िंदगियां बदली हैं, आप लोगों ने जो प्यार दिया है, ये सबसे बड़ी बात है, जो हमारे दर्शकों ने प्यार दिया है उसके सदके श्रीकांत खुद ही बता रहे हैं जो दस दस रुपए के कपड़े पहन के या वो चिक्की खा के खेला करते थे, वो लाखों करोड़ों कमा रहे हैं। ये आप लोगों का प्यार है। और श्रीकांत भाई, मैं शब्दों में आपका धन्यवाद नहीं कर सकता, इस बातचीत में मुझे इतना मज़ा आया है क्योंकि इंटरव्यू से पहले श्रीकांत कह रहे थे कि मैं मराठी बोलता हूँ, हिंदी बोल नहीं पाऊंगा। आप बहुत अच्छी हिंदी बोलते हैं भाई और बहुत दिल से बोलते हैं।
Okay thank you sir thank you thank you sir thank you
दसवें सीजन के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। और मैंने ढाई सौ का है, तीन सौ लेके आना। <laughs> Thank you very much for watching.
okay sir welcome thank you.